Hey hello everyone, Bioway channel में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो सीरीज़ में हम बात करेंगे बायोमोलिक्यूल्स की। सबसे पहले हम देखेंगे कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में, कौन से विभिन्न प्रकार के कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं और उनका वर्गीकरण भी हम देखेंगे। तो चलिए देखते हैं कार्बोहायड्रेट के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कार्बोहायड्रेट के डेफिनेशन की, यानी हम कार्बोहायड्रेट की व्याख्या करेंगे। तो देखते हैं क्या है व्याख्या। तो कार्बोहायड्रेट ऐसे पदार्थ हैं जो पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड या कीटोन है, या फिर ऐसे पदार्थ जिनके जल अपघटन से ये पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड या कीटोन हमें प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पे हम उदाहरण के तौर पे घर पे उपयोग होने वाली चीनी के बारे में बात करेंगे, जिसमें शर्करा होती है sucrose, जो बनी होती है glucose और फ्रुक्टोज, इन दो इकाइयों के मिलन से। तो इन दो इकाइयों के रेणुओं को हम देखते हैं अभी, जिसमें हम देखेंगे glucose और फ्रक्टोज, जिनमें से glucose में अल्डिहाइड और हाइड्रोक्सिल इनका समूह है और फ्रक्टोज कीटोन और हाइड्रोक्सिल समूह से बना है। अभी हम चलते हैं कार्बोहायड्रेट के क्लासिफिकेशन यानी कि वर्गीकरण की तरफ। कार्बोहायड्रेट के तीन क्लासेस है, यानी तीन वर्ग है। पहला है मोनोसैकेराइड, दूसरा है ओलिगोसैकेराइड और तीसरा है पॉलीसैकेराइड। जैसे कि आप देख सकते हैं, इन शब्दों के अंत में हमें सैकराइड दिखाई दे रहा है, जो ग्रीक वर्ड सैकरॉन से लिया गया है, जिसका मतलब है शर्करा यानी शुगर। अब हम हर एक क्लास का मतलब समझेंगे। मोनोसैकेराइड, जिसके नाम में लिखा हुआ है मोनो यानी एक ही शर्करा इकाई, यानी वो एक ही शुगर यूनिट से बना हुआ है। ओलिगोसैकेराइड, जैसे कि उनके नाम में है, उसमें दो से दस शर्करा इकाइयाँ यानी शुगर यूनिट्स होते हैं। पॉलीसैकेराइड में दस से ज़्यादा शर्करा इकाइयाँ यानी दस से ज़्यादा शुगर यूनिट्स होते हैं। अभी हम मोनोसैकेराइड की तरफ बढ़ते हैं। पहले हम इसका डेफिनेशन यानी इसकी व्याख्या देखेंगे। मोनोसैकेराइड में केवल एक ही पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या फिर पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन की यूनिट है, जिसमें आप उदाहरण के तौर पर देख सकते हैं glucose में और फ्रक्टोज में। मोनोसैकेराइड दो फैमिली में वर्गीकृत किए जाते हैं। पहली फैमिली है अल्डोजेस और दूसरी है कीटोजेस, जो तय होता है कि मोनोसैकेराइड में अल्डिहाइड है या फिर कीटोन ग्रुप है। तो चलिए देखते हैं इसके कुछ उदाहरण। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसमें अल्डिहाइड ग्रुप है, तो इस मोनोसैकेराइड को हम बोलेंगे अल्डोज, जिसका नाम है ग्लिसरल्डिहाइड, और इसमें तीन carbon है, इसलिए हम इसको बोलेंगे अल्डोट्रायोज। और इस जगह जैसे हम उदाहरण लेंगे, इसमें कीटोन ग्रुप है, तो इस मोनोसैकेराइड को हम बोलेंगे कीटोज, जिसका नाम है डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन और जिसमें तीन carbon है, इसलिए हम इसको बोलेंगे कीटोट्रायोज। जैसे कि आप देख रहे हैं, इन अल्डोज एंड कीटोज का अंत ओज से हो रहा है, जिसका मतलब है शुगर यानी कि शर्करा। तो यही हम देखते हैं इन monosaccharides का नाम हम कैसे निश्चित करते हैं। तो जैसे कि इस टेबल में आप देख रहे हैं, जितने carbon अणु उस शर्करा में होंगे उसके हिसाब से उस मोनोसैकेराइड का नाम होगा। अगर वो तीन carbon है तो उस मोनोसैकेराइड को हम ट्रायोज बोलेंगे, अगर वो चार carbon है तो उसको हम टेट्रोज बोलेंगे, अगर पाँच है तो पेंटोजेस बोलेंगे, अगर उसमें सिक्स यानी छः carbon है तो हम उसको हेक्सोजेस बोलेंगे, अगर उसमें सात carbon है तो हम उनको हेप्टोजेस बोलेंगे। पे हम उदाहरण लेंगे अल्डोपेंटोज का। एक जैसे कि आप देख सकते हैं जिसे हम राइबोज बोलते हैं, और दूसरा राइबोज से ही बना है बट जिसके दूसरे carbon में एक oxygen कम है, तो इसका नाम है टू डीऑक्सी राइबोज। राइबोज जो सेल या कोशिका के आरएनए में पाया जाता है, और जो टू डीऑक्सी राइबोज है वो सेल या कोशिका के डीएनए में पाया जाता है। तो इस तरीके से ये दोनों मोनोसैकेराइड सेल के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आइए हम देखते हैं कुछ उदाहरण अल्डोजेस के। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, हम इनका वर्गीकरण three carbon, four carbon, five carbon या सिक्स carbon के ऊपर करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं थ्री carbon वाले मोनोसैकेराइड को हम बोलेंगे ग्लिसरल्डिहाइड, चार carbon वाले मोनोसैकेराइड को हम बोलेंगे एरिथ्रोज एंड थ्रीओज, पाँच carbon वाले मोनोसैकेराइड चार प्रकार के हैं, राइबोज, एराबिनोज, जाइलोज एंड लाइजोज, और छह carbon में मुख्यतः glucose, मैनोज और गैलेक्टोज आते हैं। अभी हम देखेंगे कीटोजेस के उदाहरण। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन carbon वाला कीटोज जिसको हम डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन बोलते हैं, चार carbon वाला कीटोज जिसको हम एरिथ्रोलोज बोलते हैं, पाँच carbon में हमारे पास है राइबुलोज एंड जाइलुलोज, छः carbon में सबसे इम्पॉर्टेंट कीटोज हमारे पास है जिसका नाम है फ्रक्टोज। तो इस वीडियो में हमने जानकारी ली monosaccharides के बारे में। हमारे इस यूट्यूब सीरीज़ में हम अगले वीडियो में देखेंगे ओलिगोसैकेराइड्स के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe कर दीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye.
Subscribe to my YouTube channel, The Bioway on YouTube, and press the bell icon so that you will never miss another update from my channel. Thank you.